Hello everyone, in this video we will discuss important function of language कि इम्पोर्टेंट कौन कौन से फंक्शन होते हैं लैंग्वेज के। इससे पहले हमने लैंग्वेज की लैंग्वेज के टॉपिक पे कई वीडियोस पे काम किया है, तो आप प्लेलिस्ट में विजिट कर सकते हैं। ये यूनिट वन का टॉपिक है हमारा कि या फिर क्वेश्चन कंप्लीट आ जाता है कि फंक्शन क्या होता है लैंग्वेज का। सो लैंग्वेज क्या होता है, when when you starts to communicate whether it is in written form और इन ओरल फॉर्म। जब भी, भी आप लिख कर या बोल कर कुछ भी एक्सप्रेस कर सकते हैं अपने थॉट्स को, अपने फीलिंग्स को, तो वो सारा कि, किसमें करते हैं आप लैंग्वेज में करते हैं। Language function in three different ways, अलग अलग तरीक़ों से जो लैंग्वेज है वो फंक्शन करती है। और लैंग्वेज के फंक्शन बहुत ज़्यादा हैं, पर कुछ जो इंपॉर्टेंट है उन्हीं को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, बिकॉज बिना लैंग्वेज के तो कुछ भी नहीं हो सकता है। अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपके लिए लैंग्वेज इंपॉर्टेंट है, अगर मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ तो मेरे लिए लैंग्वेज इंपॉर्टेंट है। मेरे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मुझे लैंग्वेज आएगी और मैं स्पीकेबल होंगी तभी मैं चीज़ों को पढ़ पाऊँगी, समझ पाऊँगी और उसे इलेबोरेट कर पाऊँगी अपने वर्ड्स के थ्रू, अपने थॉट्स को मिक्स करके। अगर आपको लैंग्वेज आएगी तब आप मेरे जो मैं बोल रही हूँ, जो मैं आप समझा रही हूँ, उसे आप समझ पाएंगे, उसे नोट डाउन कर पाएंगे, उसे एक्सप्रेस कर पाएंगे या फिर उसे लिख पाएंगे अपने एग्ज़ाम में। सो लैंग्वेज सबके लिए इंपॉर्टेंट होती है। और अगर इसके तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स की बात करें तो वो हैं इंफॉर्मेटिव, एक्सप्रेसिव और डायरेक्टिव। इन तीनों पार्ट्स पे भी बात करेंगे। इंफॉर्मेटिव कैसे होती है जो लैंग्वेज है, इंफॉर्मेटिव फंक्शन क्या होता है। इंफॉर्मेटिव जो वर्ड है आपका वो इंफॉर्मेशन से आया, जैसे कि जो इंफॉर्मेशन है आप कहाँ से इंफॉर्मेशन लेते हैं या इंफॉर्मेशन देते हैं। आपको पढ़ना है, आपको बुक्स चाहिए, आप गूगल पे सर्च कर रहे हैं, आप यूट्यूब पे सर्च कर रहे हैं, आप कहीं पे भी कोई चीज़ इन्फो इन्फॉर्मेशन लेते हैं तो वो किसके थ्रू लेते हैं, वो जो मिलती है आपको इन्फॉर्मेशन वो किस रूप में मिलती है, किसी किसी लैंग्वेज के रूप में मिलती है। वो लैंग्वेज आपकी हिंदी हो सकती है, इंग्लिश हो सकती है या आपकी कोई डायलेक्ट हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो ये आपका इन्फॉर्मेशन हो गया। सपोज़ आपको यही टॉपिक गूगल पे सर्च करना है, इंपॉर्टेंट फीचर्स ऑफ लैंग्वेज, तो जब आप गूगल पे सर्च करेंगे या फिर आप इसको बुक में पढ़ेंगे तो क्या है, जो इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है that is in English language, तो वहाँ पे भी लैंग्वेज आ रही है। अगर आपको इंग्लिश ही नहीं आएगी तो काम नहीं हो सकता ना। जब आपको आएगा ही नहीं तो फिर आपको चाहे जितनी इन्फॉर्मेशन आपके सामने आप उसे ना तो पढ़ सकते हैं ना ही समझ सकते हैं। तो लैंग्वेज का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है कि वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है। With the help of language हमें जितनी भी इन्फॉर्मेशन होती है वो मिलती है। नेक्स्ट इसका इंपॉर्टेंट था वो था expressive. Expressive means to express anything. जब आप अपने थॉट्स को, अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हैं with the help of language. आप अपने घर में आपको किसी चीज़ की डिमांड करनी है, आपको कुछ किचन में बनवाना है तो भी आप लैंग्वेज का यूज़ करेंगे। आपको कॉलेज में जाना है तो भी अगर आप ऑटो भी लेंगे तो वहाँ पे भी आप लैंग्वेज का यूज़ करेंगे। अगर आप फ़ोन पे बातें कर रहे हैं तो भी आप अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ लैंग्वेज का यूज़ करेंगे। आप कॉलेज में प्रेजेंटेशन देते हैं तो वहाँ पे भी आप क्या करते हैं, अपने लैंग्वेज के थ्रू अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करते हैं।
तो यहाँ पे जो लैंग्वेज है वो एक पार्ट है एक्सप्रेस करने का, या फिर जो लैंग्वेज है वो एक्सप्रेस करते हैं हम कोई भी अपने व्यूज़ को, थॉट्स को, किसी टॉपिक को। इनफैक्ट एग्ज़ाम में भी हम क्या करते हैं, एक्सप्रेस ही तो करते हैं अपने व्यूज़ को, अपनी नॉलेज को, कि आपको ये क्वेश्चन आता है तो आपने उसे बहुत अच्छे से एक्सप्रेस किया है, वहाँ पे इलेबोरेट किया है। तो ये क्या है, ये इसका एक फंक्शन है कि आपको इंग्लिश लैंग्वेज आती है, आपको ये पर्टिकुलर आंसर आता है और अगर एग्जाम में आएगा तो आप इसे एक्सप्रेस करते हैं। This is the point of expressive. Next है डायरेक्टिव। डायरेक्टिव मीन्स जब आपको एक्सप्रेशन आ गया, आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई, किसी भी चीज़ को आपको बनाना है या आपको किसी लीड में करना है, डायरेक्ट करना है किसी भी काम को, तो वहाँ पे अभी आपका क्या यूज़ होता है, लैंग्वेज यूज़ होता है। Out of these three informative functions seems to be most important. जितने भी हमने डिस्कस किए ये तीन इंपॉर्टेंट, इंफॉर्मेटिव, एक्सप्रेसिव और डायरेक्टिव, इनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा इंफॉर्मेटिव। और इंफॉर्मेटिव को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों मिली है? क्योंकि जितनी भी information day to day life में हमें क्या होता है, सबसे ज़्यादा हम इंफॉर्मेटिव का यूज़ करते हैं लैंग्वेज में। ये लैंग्वेज का एक सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है। आपको कुछ भी नहीं आता, कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, चाहे स्कूल की, कॉलेज की, घर की, एग्ज़ाम की, क्वेश्चन पेपर की, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको किसकी हेल्प से मिलती है? With the help of language. मैं इसे आपके टॉपिक से, एग्जाम पेपर से कनेक्ट कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो डे टू डे लाइफ से भी कनेक्ट कर सकते हैं। It looked closely, entire human development is because of the particular function of language. कि जो कंप्लीट हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट होता है, जो इंसानों का डेवलपमेंट होता है, दैट इज़ सराउंडेड, और इनके सराउंडेड में क्या होता है, लैंग्वेज होता है। ये पर्टिकुलर फंक्शन होता है लैंग्वेज का, क्योंकि कोई भी ह्यूमन बीइंग है वो डेवलप होता है अपनी सोसाइटी में, और जब वो सोसाइटी में डेवलप होता है तो as I told you earlier कि जो नॉम चॉम्स्की थे वो बोलते हैं अपनी थ्योरी में, जो लेट दी उन्होंने एल ए डी, उसमें उन्होंने बोला कि जो चाइल्ड है वो आइसोलेशन में डेवलप नहीं हो सकता, आइसोलेशन में उसकी लैंग्वेज डेवलप नहीं हो सकती, बिकॉज कोई भी इंसान अगर आइसोलेशन में रहेगा तो ना तो वो कोई लैंग्वेज एक्वायर कर सकता है, ना वो कोई लैंग्वेज बोल सकता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि लैंग्वेज बोलना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक लैंग्वेज को आप सुनेंगे नहीं तब तक आप लैंग्वेज को बोल भी नहीं पाएंगे, किसी भी लैंग्वेज को। ये लैंग्वेज का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है, एक इंपॉर्टेंट काम होता है कि जो ह्यूमन का डेवलपमेंट होता है उसमें लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। डेवलपमेंट कैसे? अगर आप फिजिकली डेवलपमेंट की बात करें तो अगर आपको भूख लगी है तो भी आप लैंग्वेज के थ्रू ही एक्सप्रेस करेंगे दैट यू आर हंग्री, तभी आपको खाना मिलेगा। अगर आपको पानी चाहिए तो आपको पानी के लिए बोलना पड़ेगा। आपको पानी चाहिए लेकिन आप सपोज़ करो कि अगर आपके पास लैंग्वेज नहीं है, आप बोल नहीं पा रहे, तो आप क्या करेंगे? आपके पास दो ही ऑप्शन है, या तो आप पानी उठा के पी लेंगे या फिर आप वेट करेंगे। तो इसीलिए बोलते हैं कि जो ह्यूमन का डेवलपमेंट है उसमें स्टेप बाय स्टेप जो लैंग्वेज है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है।
Absence of the function would rest is confinement of knowledge one person और सोसाइटी। सोसाइटी को जैसे डिस्कस किया कि अगर हमारे पास लैंग्वेज नहीं होगी तो क्या होगा। We are not able to communicate each other, we are not able to make relation with each other. क्योंकि अगर आपको किसी से दोस्ती भी करनी है तो भी तो लैंग्वेज चाहिए आपको। हाय हेलो भी अगर आप स्टार्ट करते हैं तो भी आपको लैंग्वेज चाहिए। And thus lack of knowledge in the others. अगर आपको नॉलेज गेन करनी है तो भी एक लैंग्वेज इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। किसी भी चीज़ की अगर आपको नॉलेज चाहिए, कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी चीज़ हो सकती है, तो उसमें क्या है, लैंग्वेज का रोल होता है। There would be no means to share information and knowledge. अगर लैंग्वेज नहीं होगी तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर लैंग्वेज ही नहीं होगी तो क्या होगा, जो व्यूज़, जो नॉलेज, जो इंफॉर्मेशन शेयर होती है वो नहीं होगी। जैसे कि कुछ भी चीज़ अगर आपको पढ़ना है या आपको पढ़ाना है या आपको इलेबोरेट करना है, आपको बात करना है, आपको गूगल पे सर्च करना है, आपको एग्ज़ाम पेपर में लिखना है, जब तक लैंग्वेज नहीं होगी तो वहाँ पे नॉलेज का कोई मतलब नहीं है। थिंक अबाउट इट, अगर आपकी लैंग्वेज ना हो और आपके माइंड में पूरा आंसर हो तो आप एक्सप्रेस कैसे करेंगे? नहीं कर सकते। अगर कॉलेज में प्रेजेंटेशन है लेकिन आपके पास लैंग्वेज नहीं है तो क्या वो प्रेजेंटेशन हो सकती है? नहीं हो सकती, क्योंकि जो लैंग्वेज है वही तो शेयर करती है नॉलेज को। How would the world be today is Newton has no means to share the knowledge he had. There would not been to develop in the field of in the field of physics, entire human civilization would not has evolved the way in today's. कि सोचो अगर जो लैंग्वेज नहीं होती तो क्या ये सिविलाइजेशन जो हो रहा है एंटायर वर्ल्ड में ही वो पॉसिबल होता without the function of language? क्या बिना लैंग्वेज के फंक्शन में ऐसा पॉसिबल होता? नहीं होता। अब लैंग्वेज की अगर हम कुछ की पॉइंट्स की बात करें, जो लैंग्वेज होता है वो हमारी फीलिंग्स को भी एक्सप्रेस करता है, हमारे इमोशन डेवलपमेंट में हेल्प करता है। वैसे तो लैंग्वेज में हम बहुत सारे पॉइंट्स को इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे कि इसका जो फंक्शन है फिजिकली, ठीक है, मेंटली फंक्शन। मेंटली फंक्शन में क्या आ जाता है, जो आप जितने भी माइंड रिलेटेड या जो एग्ज़ाम पढ़ना लिखना ये सारा किस में आ गया, इसी के अंदर आ जाता है आपका। इमोशनल फंक इमोशनल इमोशनली क्या होता है, किस तरह से हम लैंग्वेज से जुड़े हुए होते हैं। अगर लैंग्वेज नहीं होगी तो लोगों को समझ में नहीं आएगा कि आप किस मूड में हैं, आप इस टाइम पे आपके ऊपर या आपके अंदर कौन सा इमोशन है, लव का है, फियर का है, एंगर का है, हेजिटेशन का है, किस तरह का इमोशन आपके अंदर डेवलप हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें हमें किससे पता चलती हैं, लैंग्वेज से पता चलती हैं। हम अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करते हैं। एक्सप्रेशन को वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए, जो एक्सप्रेशन है हमारा वो किसके थ्रू होता है, लैंग्वेज के थ्रू होता है। और टू गेट नॉलेज, ये इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, टू गेट नॉलेज। नॉलेज को भी हम कहाँ से लेते हैं, With the help of language. जो डेवलपमेंट होता है, ऑल राउंड डेवलपमेंट की बात हो रही है यहाँ पे। ऑल राउंड डेवलपमेंट में I hope you all are aware, जो आपका फिजिकल डेवलपमेंट होता है, मेंटल डेवलपमेंट होता है, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट होता है, सोशल डेवलपमेंट होता है। सोशल डेवलपमेंट क्या होता है? जो आपकी सोसाइटी में डेवलप होता है। एजुकेशनल डेवलपमेंट होता है। तो ये सारे जो डेवलपमेंट होते हैं ये आपके सारे लैंग्वेज के थ्रू ही होते हैं। जैसे कि अगर फिजिकल डेवलपमेंट की बात करो तो आप बोलेंगे फिजिकल में लैंग्वेज का क्या रोल है, लाइक तो आपको पता होगा जो फिजिकल डेवलपमेंट होता है, जो आप शेयर करते हैं, योगा करते हैं, भागदौड़ करते हैं, गेम्स खेलते हैं, तो वो सारा क्या है? अब ऐसा तो नहीं कि आप मुंह बंद करके कोई गेम खेल सकते हैं बिना लैंग्वेज के। तो इस तरह से इसको रिलेट करना है। मेंटल डेवलपमेंट जितना भी आपका दिमाग से रिलेटेड काम होता है, that is all depend on language. Spiritual, spirituality जो होती है, जो आस्था होती है, ये भी आपका क्या होता है, इसमें भी लैंग्वेज का रोल प्ले होता है। सपोज़ आप मंदिर में गए हैं कहीं पे भी और आपको लैंग्वेज ही नहीं आती है, तो आप आरती कैसे करेंगे या आप पूजा पाठ कैसे करेंगे? ये जो भक्ति या पूजा पाठ जो चल रहा है वो आपके दिलो दिमाग में कैसे पहुंचेगा जब तक आपको लैंग्वेज नहीं आएगी? तो इसीलिए कहते हैं कि जो लैंग्वेज है वो ह्यूमन के ऑल राउंड डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट होता है और ऑल राउंड डेवलपमेंट में आप ये सारी चीज़ों को, इन सारी चीज़ों को इलाबोरेट करेंगे। सो ये जो टॉपिक है ये यहीं पे फिनिश होता है। लैंग्वेज की डेफिनेशन क्या है या लैंग्वेज की करैक्टरिस्टिक्स क्या है, लैंग्वेज और ह्यूमन लैंग्वेज और एनिमल लैंग्वेज में क्या डिफरेंस है, इन सब की एक सेपरेट वीडियो है, आप उसे देख सकते हैं। और जो इसकी क्वालिटीज़ हैं या जो थ्योरीज आती हैं, इसकी पूपू थ्योरी हो गई या डिंग डोंग थ्योरीज हो गई, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके ऊपर भी वीडियो अपलोडेड है, you can see और विजिट प्लेलिस्ट में आप विजिट कर सकते हैं।